बूर्णिंग बच्चो बियार स्कूल के इस यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वाकत है तो देखो पिछली क्लास में ने देखा था कि हमें है वो बोजन किस प्रकार से करते हैं या फिर बोजन करने के लिए हमें किन चीजों क्या सकता होती है तो देखो सिंपर सी बात है ब फसल के रूप में उसे प्राप्त करते हैं तो देखो फसल किसे कहते हैं यानि जब किसी पो देखो किसी बड़े स्थान पर है वो गया जाता है या फिर बड़े पेमानने पर गया जाता है तो उसे फसले कहते हैं तो देखो फसले में कई परकार की होती है तो उनके बारे मे हमें आज पढ़ना है तो देखो आप जानते हैं कि फसलें विबिन परकार की होती हैं जैसे कि अन सबजियां एमफल जिस मोसम में उगाई जाते हैं उसके आधार पर हम फसलों को वरगी करत कर सकते हैं यानि उसके उगाने के आधार पर हम उने विबक्तिक कर सकते हैं भारत एकवी साल देश है, यहां ताप, अधरता और वर्सा जैसी जलबाई वियर परसतिया एक छेतर से दूसरे छेतर में छे बिन है, यारनी भारत है वो एक बहुत बड़ा देश है, जहां पर अलग अलग स्थानों पर उनके वर्सा की मातराता, पीतिया दिस सब भी अलग अधर उनके अधर पर अधर फसलों को कई भागों में बांट सकते हैं, तो देखो अधर देश के विवित भागों में विवित परकार के फसले हैं, वो बोई जाते हैं तो देखो इसका आगे इस विवी तक के बावजूद मोटे तोरफर फसलों को दो बागों में बांटी सकते हैं यानि इसके अधारक में वसलों को दो बागों में बांटी सकते हैं तो पहले है खरीब की फिसल और दूसरा है रबी की फिसल तो देखो खरीब की फिसल किसे काती है तो वह फिसल जिन्हें वर्सा रितु में बोया जाता है खरीब की फिसल कहलाती है यानि जिन्हें वर्षा रित्व में बोतियां वे खरीब की फिसल कहलाती है भारत में वर्षा रित्व समनेता है जून से स्टमबर तक ही होती है बारत में है वो खरीब की फसल उगाने के लिए स्थी टाइम है जुन से स्टंबर यानि ये वर्सा रितु में बोई जाती है जैसे धान, मक्का, सोयाबीन, मुंपली, कपाश, इत्यादी खरीब की फसले है दूसरा है देखो रभी की फसल तो स्ट्रितु यानि अक्टूबर से मार्स तक में उगाई जाने वाली फसले रभी की फसले कहलाती है जैसे गेहूं, चना, मतर, सस्चु और अलसी रभी की फसल के उदार्ण है यानि जो अक्टूबर से मार्स के माहर में जो फसले उगाई जाती है वो रभी की फसले कहलाती है जैसे गेहूं, चना, मटर, सर्स्यू, और अलसी के भीच, इत्यादी इसके अलावा कई स्थानों पर डालने और सबजें भी रिसम में उगाई जाती है तो देखो हमने फसलों के दो परकारों के बारे में पढ़ लेए तो करीब की फसल और दूसरा है रभी की फसल अब देखो आधारिच फसल पद्दियां यानि हम फसलों को प्राप्त करने के लिए हमें कौन-कौन सी क्रिया कलाब करने पढ़ती है देखो निचे फसल अथ्वा आप सजावत्दियां के लिए किसान को अनेक क्रिया कलाप सामने करने पढ़ते हैं आप क्रिया कलाब उस परकारे के हैं जिनका उप्योग माली अथ्वा आप加वट्दियां पद्दिये पढ़ती हैं ये क्रिया कला पत्वा कारिय कर्शी की पड़तियां कहलाती है जो आगे दिये गए हैं यानि हमें आगे पढ़ना है कि किस परकार से यानि किसान जब खेती करता है किसान जब फसल का उतपादन करता है तो उसे किसान के इन चलनों से गुजरना पड़ता है ये सारी किसारी रुक देता है उसके बाद है वो उसकी सिंचाई करता है उसके बाद है फसल की सुर्क से भी करता है उसके बाद उसकी कटाई करता है उसके बाद उसके फसल का नाजिक का फिर बंडारने किया दरता है यानि उसे फसल प्राप्त करने के लिए इन सब चर्णों से गुजरना झाल झाल